Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं अरिजीत। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं UPTET result को लेकर। तो फाइनली जो है वो आपके CTET के बाद जो है UPTET result का ही जो है वो इंतजार है। और आप जो है बहुत जगह न्यूज़ देख रहे होंगे कि अब जो है जारी हो जाएगा, लेकिन आज का आप न्यूज़ यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो बताया गया है कि PNP जो है आपका UPTET का रिजल्ट जो है वो तैयार कर ली है, मतलब पूरा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर ली है, लेकिन अभी तक जो है PNP को, जो कि UPTET की परीक्षा कंडक्ट कराती है, तो इनको जो है अभी तक शासन से अनुमति जो है वो नहीं मिला है। आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा इलेक्शन हो रहा था तो आचार संहिता लगा था, तो ये लोग आचार संहिता का रीजन बताकर जो है UPTET का परिणाम जो है वो नहीं जारी किए थे। तो अब जो है फाइनली विधानसभा इलेक्शन खत्म हो गया है, आचार संहिता भी आपका जो है वो खत्म हो गया है, लेकिन अभी तक जो है PNP को अनुमति का इंतजार है। और आज का न्यूज़ है और यहाँ पर बताया गया है कि जैसे ही शासन से अनुमति मिलेगा और वैसे ही जो है हम रिजल्ट जो है वो जारी कर देंगे। तो देखिए अब जो है आपके रिजल्ट में जो है वो ज़्यादा दिन टाइम नहीं लगेंगे। और मुझे जहाँ तक अनुमान है कि कहीं ऐसा ना हो कि आज ही जो है वो आपका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाए, मतलब आज ही शासन से अनुमति मिले रिजल्ट जारी करने को लेकर, और PNP जो है हर एक तरीके से जो भी रिजल्ट का प्रोसेस है वो कंप्लीट कर चुकी है, तो आज ही जो है आपका रिजल्ट जो है वो संभवतः जारी कर दिया जा सकता है। और इससे ज़्यादा दिन यदि हम बात करें तो मान लीजिए एक दो दिन और ज़्यादा टाइम जो है वो लग सकता है, लेकिन संभवतः आज ही जो है आपका जारी कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर बात दो है, आपको पता है कि UPTET का मतलब जो रिजल्ट होता है, रिजल्ट जारी करने से पहले जो है फाइनल या फिर रिवाइज आंसर की जो है वो जारी किया जाता है। तो मुझे लगता है कि इस बार कहीं ऐसा भी हो कि, क्योंकि आपको पता है कि रिजल्ट जारी करने में बहुत लेट हो रहा है, तो ऐसा भी हो कि रिवाइज आंसर की और फाइनल रिजल्ट जो है वो एक ही दिन जो है इस बार जो है वो जारी किया जा सकता है, क्योंकि रिवाइज आंसर की जारी करने के बाद जो है कोई भी आंसर की में जो है वो चेंज नहीं किया जाता है। तो ऐसा भी उम्मीद, मतलब सिर्फ मेरा उम्मीद है कि रिवाइज आंसर की और रिजल्ट जो है फाइनल आज ही जो है वो जारी कर दिया जाता है, कर दिया जो है वो जाएगा। बाकी ऑफिशियल आने के बाद ही कंफर्म होगा। लेकिन यहाँ पर साफ है कि बताया गया है कि शासन से अनुमति अभी तक नहीं मिला है, तो मान लीजिए एक दो दिन आप बहुत ज़्यादा एक दो दिन और वेट जो है वो कर सकते हैं, नहीं तो संभवतः जो है आज ही जो है आपका UPTET का रिजल्ट जो है वो जारी और रिवाइज आंसर की भी जो है साथ में जो है वो जारी कर दिया जाएगा।